कावड़ियों के लिए खाने की दुकानों पर नेम प्लेट लगाने के बवाल के बीच अब एक नया विवाद खड़ा हो गया है। दरअसल हरिद्वार में कांवड़ यात्रा मार्ग पर मौजूद मजार मस्जिदों को ढकने का मामला सामने आया है। जानकारी के मुताबिक मजार मस्जिदों को ढकने के लिए इन सभी के सामने सफेद रंग की चादरें लगा दी गईं ताकि लोगों की नजर इन पर ना पड़ सके। हालांकि कई लोगों ने आपत्ति जताने के बाद इन चादरों को हटा दिया। चादरों को ज्वालापुर क्षेत्र में स्थित मस्जिदों और मजारों के सामने बांस के मचान पर लगाया गया था। अखबार में छपी खबर के मुताबिक ज्वालापुर कोतवाली प्रभारी रमेश तंवर ने कहा कि ना तो पुलिस ने कोई पर्दा लगाया और ना ही पुलिस ने कोई पर्दा हटवाया। हरिद्वार के अंदर से होकर पैदल पैदल कांवड़िए रवाना हो रहे हैं। सिंह द्वार से रामनगर, आर्यनगर, ऊंचा पुल से होते हुए कांवड़ियों का सैलाब निकल रहा है। बताया गया कि रामनगर से सटे क्षेत्र में एक धर्मस्थल को ढक दिया गया। शुक्रवार को धर्मस्थल को ढकने को लेकर विवाद की स्थिति पैदा होने लगी, जिसके बाद धर्मस्थल के बाहर लगे पर्दों को दोपहर में हटा दिया गया। कहा जा रहा है कि किसी तरह का कोई विवाद पैदा ना हो पाए, इसलिए पर्दे लगाए गए थे। धर्मस्थल पर पर्दा लगाने का मामला सोशल मीडिया पर चला तो उसे हटा दिया गया। किसने पर्दा लगाया और किसने पर्दा हटवाया, इसको लेकर अधिकारी बोलने से अभी बच रहे हैं। अधिकारियों ने दावा किया कि उन्हें जानकारी ही नहीं है कि पर्दा किसने लगवाया और बाद में किसने हटवा दिया। विजय दिवस के कार्यक्रम में पहुंचे कैबिनेट मंत्री सत्यपाल महाराज से जब मीडिया ने धर्मस्थल पर पर्दा लगाने की बात पूछी तो उन्होंने इसके जवाब में कहा कि इससे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि इसका उद्देश्य यही था कि कोई ना भड़के और अगर कोई भड़क गया तो हम क्या ही कर सकते हैं। कांवड़ यात्रा सुचारू रूप से चले, इसका ध्यान रखा गया है। उदाहरण देते हुए उन्होंने कहा कि जब कहीं निर्माण होता है तो उसे भी ढक दिया जाता है। कांग्रेस नेता और पूर्व मंत्री नईम कुरैनी ने कहा, हमने अपने जीवन में ऐसा कोई नहीं देखा। उन्होंने कहा, हम मुसलमान हमेशा कांवड़ मेले में शिव भक्तों का स्वागत करते हैं और विभिन्न स्थानों पर उनके लिए जलपान की व्यवस्था भी रखते हैं। यह हरिद्वार में हिंदुओं और मुसलमानों के बीच सद्भाव का एक उदाहरण रहा है और पर्दे की परंपरा हमारे बीच कभी नहीं आई। कुरैनी ने कहा कि कांवड़ मेला शुरू होने से पहले प्रशासन ने एक बैठक की थी और हिंदू और मुस्लिम दोनों समुदाय के सदस्यों को SPO बनाया गया था। मजार के एक केयरटेकर शकील अहमद ने कहा कि किसी ने भी देखभाल करने वालों से मजार मस्जिद को कवर करवाने के बारे में बात ही नहीं की। अहमद ने कहा कि कांवड़िए आराम करने के लिए मस्जिदों और मज़ारों के बाहर पेड़ों की छाया में रुकते हैं।
ये पहली बार है कि ऐसा कदम उठाया गया है। कांग्रेस नेता और पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष राव आफाक के अली ने कहा कि मस्जिदों और मज़ारों को ढकने का प्रशासन का फैसला बहुत हैरान करने वाला है। ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए News World India.